वाई एलेक्शन हुए है पीटी आई ने लहूर में कोई सीटी नहीं जीती दांदली तो अंदा दुन्द हो रही थी क्या खान का बियानिया खतम हो गया चाने वाले निकले नहीं वोटिंग अभी दो तीन बज़े हो रही थी तो पहले फोटिफाइफ साइन करवाई जा रहे थे हमारा अपना मेरे बाई का बरेवाई का वोट जो है वो दाल कास्ट करने गया तो पहले कास्ट हुआ था और है तो निकल आए जोर चोड़ी करके मानता नहीं है मनवाना पड़ता है अब देखें उसको इनसे यह बास इंशालल करीब वक्त यह मानेंगे जो स्यासीनों के लीडर है ख्वाजा साथ रफीक साब यह देखे किसा के इंटर्व्यू दे रहे हैं उन्हों के मुखा रहे हैं सच्कुन है तशलिए राना स्ना अख दूजब अभी आमने देखा होगा वकया क्या एंड़ी क週末 लीग तो कहते हैं हम जब से हैं हम आएं हमारे बाये और आइम पर एल्भी कोई हमारे वोटर श्पूर्टर निकले ते और वाये ऐसे सेखा बात की बात की मेरे जो टीक दुरकषा गारू को विम आतना इचा च़छी सीटिए इस्ता बात का थे बात की बात हमारा रचो एंपी हो उसे तेन बजय उसने 40-45 मेरे ağंग लेको उसरे पर आया जो जो सिकनीचरर कर वा अब आप क्या कह सकते हैं अब आपने तो देखना ना चोड़ी करके मानता नहीं मनवाना पड़ गाइगा इंशाला यह जल्दी बाग जाएंगे अब ने बात किया लगता है अपने पांच साल का टेन्योर में कमल कर पाइंगे नए इंशाला यह और छे साथ मागी एम इन्श अब उम्मत को नजर नहीं आए जिसकी वज़ा से वो आर गए हैं पिछली दफ़ा वी सीधर ही हुआ था कि सारे निकले थे बाहर भी आये थे लेकिन वो जीत नहीं सकते हैं क्या खान का बियानिया खतम हो गया नहीं अल्ला का शुकर है अभी भी आया है हमारे दिलों में का बालेकमस्णाभ जिमनी ऐलेक्शन हुए है पीटी आई नहीं लहोर में से कोई सीट नहीं जीती च्या लगता है खान का बियानिया खतम हो गया है लेकिन जो पैसे दे के पांच साल में आएंगे नहीं किस ने आनाएं पांच साल कोई नहीं आएंगा लीडर आपको यहां ख अफसाफ करें के वोटर पहले भिक जाता है और बाद में कहता है हकूमत काम नी कर रहे हो कुम करने वाली को कु करे न कॉन करें का कर नढ़े का कम जब हमने पहले तीन जार पांच जार ले लिया तो फिर हम के उपर इलगा देंगे तो पर इल्जा कि अब दालते हैं अब भी उनको डाला है करें हमारे पास तो खुद ले कि आते हैं पर हमनी ऑफर कबोल नहीं करते हैं अब जिमनी एलेक्शन हुए पीटी आई ने लहोर में कोई सीट नहीं जीती क्या लगता है खान का बयानिया खतम हो गया है खान खुद भी इंशालला खत अब भी नहीं था अगर उसके बियानी में कोई असर होता तो वो तीन चार साल के दोरे कुमत में कुछ ना कुछ अवाम के लिए रिलीफ पैदा करता लेकिन उसके उसने अवाम को मुश्कलात दी हैं जो उसके दावे थे दरे के दरे रह रह गए हैं हर चीज जो दो 2018 से पह अभी भी हकूमत उन्नून लीकी मेंगाई पर कापू तो भी भी नहीं है देखें जी मेंगाई पर कापू अब होना शुरू हो गया आटेगा रेट काम हो गया गी और दालनें भी सस्ती कर दी गईंगे इंशाथला मजीद सस्ती होगी चुके अब गंडूं की खरीदारी ग हैंगे जो दोदे अठारा से पहले के थे पृर्स दान्दली भी तो पहले भी कहता था 14 में जब कहता था के जिसकी खूम्हत होती की धी निहीं इविए देख़ें जब उसको मिलिन इस दब नहीं थी यह दान्दली की बात थी ऑद लोगों ने अब इन्शालला अंदाजा हो गया है, कि खान का जो बियानिगा था, वो सिरफ और सिरफ बियानिगा था, उसके उसके अंदर दम नहीं था, अगर होता, तो आप तक वो अवाम को रलीव देते हैं, और अवाम खुशहाल हो जाती है, लेकिन अवाम चक्की में पिसी है, जानी से निकल रही गया है, और स्टेबल होगा इंशाला मुला कमारा, आगे जलते हैं, जी, स्लाम लेकुम्जी, जिम्नी एलेक्शन हुआ है, पीटी आई ने कोई सीट नी जीती लहौर में, क्या लगता है, खान का साब के चाने वले खतम होगी, जिम्नी एलेक्शन हमेश तब गौर्मेंट में नहीं थे तो नवे सीटे खागे इनकी, नवे प्चानवे सीटे नहीं खाई हैं, इतनी जबर्दस्ट दांदली हुई है, तो गौर्मेंट रहा के इननों सीट देनी थी, वैसे भी वर्कर वोटर नहीं गये ज्यादा इस तरफ, उनको पता था का जिम और मरियम साहिबा रिलीफ ही दे रही हैं जब से आई हैं, और बहुत काम करती ही नजर आ रही हैं, शाहिद चाहने वाले खतम होगे हैं, नहीं यह ऐसे ही दोड़व, पोड़ोग्राफिं करा रही हैं, वह वर्ना कोई मसला नहीं है, काम कुछ भी नहीं हो रहा है, काम यह वसला है, परिलीफ करता कोई नहीं मिल रहा हूं को, ना मिलेगा ना इनसे उमीद है, उनके पास कोई, हम आपी के हलके की बात कर लें, यहां से अली परवेस मलीक जीते हैं, वह तो गात करते हैं, लोग उनके सपोर्टर वोटर हैं, वह बड़ा काम करवाते हैं, नह काम वो परा फेयर जीते हैं इसको फंड मिलते हैं वो काम भी थोड़े पूसे करवा देता है लेकिन ये स्टेट पर जारतार वैसे भी नून लीग शुरू से जीती आई है लेकिन मिया शिदाद फरूग जीता था इस दफार मेरे ख्याल में लेकिन वो नहीं पता चला दांदली ह लेकिन जिमनी एलेक्शन हुए हैं पीटी हाई ने कोई सीट नहीं जीती लहुर में क्या लगता है खान के चानने वाले कि छुप गए थे निकले नहीं बिल्कुल भी नहीं ऐसा तो ही नहीं सकता है क्योंकि हम लोग खुद भी खान की सपोर्टर हैं याप देख सकते हैं ब होते हैं अवाम का टाइम जाय करते हैं तब आपको लगता है इस बार फिर धांडली हुए है बिल्कुल नहीं बिलकुल बिल्कुल इमरान खान के चाने वाले थे रेंगे ये तो दंड्ली युई असारी और इसमें कोई मसला नहीं था कर दिया है कि वोको पता है नो जैसी हम पर संद बाहरे हैं अबच्छे जे आर नगे हैं कि exactly something जूंकर यहें आप थाह आए वाले को नहते हैं माँ में सिर्फ और 30 निकलें और कोहिभी हैं या किथा नगा रहा कि दोस्त पकड़ो होते हैं तो तशद्दूद शुरू कर देते हैं पुलीस वाले